सही दिशा में किया गया। End of the year sale आ गई है। अगर ये मौका गया तो फिर कभी वापस नहीं आएगा। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम जैसे SSC, banking, railway, state PSC, UPSC, defence, GATE की तैयारी कर रहे हैं तो testbook आपके लेकर आया है बेहतरीन ऑफर। सभी सुपर कोचिंग पर आपको मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अभी जाइए, इस ऑफर का लाभ उठाइए।
हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? Good afternoon, welcome back to testbook supercoaching. My name is Ananya Singh, your English mentor. शुरू करते हैं आज की क्लास। आई थिंक ये गलत पीपीटी खुल गई है, just give me a second. मैं दोबारा से पीपीटी ज़रा शेयर कर लूँ यहाँ पर, just give me a moment. ये मेंस वाली लास्ट पीपीटी खुल गई है। तब तक आप जितने लोग यहाँ पर हैं ना, फटाफट से जाके टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और इस सेशन को शेयर अभी तक नहीं किया है तो शेयर करके आ जाइए, ठीक है। हम फिर सेशन को स्टार्ट करते हैं फटाफट तरीके से, ठीक है। बस जल्दी से जाइए, सेशन को शेयर करके आइए and then we will start the session, ठीक है। चलिए, ओके ओके, मैं भी बस शेयर कर देती हूँ टेलीग्राम पे, जिससे कि हम मैक्सिमम लोग यहाँ पर जिससे कि आ पाए, ठीक है। ब्राइटनेस अभी हम ठीक कर देते हैं, जस्ट अ सेकेंड। बाकी आप लोग इसको शेयर कर दीजिए, है ना। चलिए, don't worry, अभी ठीक हो जाएगी।
आज का जो हमारा टॉपिक है ना गाइज वो है confusing words. और अगर आपको पता होगा confusing words क्या होते हैं, जैसे कि कभी हम बोल रहे हैं एक्सेप्ट, अगर आपके मुंह से एक्सेप्ट निकल रहा होता है तो एक्सेप्ट बहुत सारे होते हैं। A C C E P T accept होता है, E X C E P T except होता है, E X C E P T except होता है, और फिर एक वर्ड होता है expect, E X P E C T. इन सारे वर्ड्स में काफी ज्यादा कंफ्यूजन होती है सबको, है ना, कि किस समय पे कौन सा वर्ड यूज होगा और क्यों। तो इन्हीं सारी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए, ऐसे ही वर्ड्स को लाने के, डिस्कस करने के लिए आज का हमारा ये सेशन है, ठीक है। चलिए फिर, एक तो फाइल का साइज इतना बड़ा है कि ये डाउनलोड हो रही है, जस्ट अ सेकेंड। चलिए I think हो गई। चलिए ठीक है, तो I hope Telegram आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया होगा। तो मैं आपको बता दूं, बहुत अमेजिंग सी चीज है, न्यू ईयर के <clears throat> मौके पे आप में से पता है एक लकी विनर कार भी जीत सकता है। तो जितने लोग यहाँ पे SSC CHSL का बैच लेने वाले हैं, जितने भी लोग अभी तक बैच नहीं लिया है तो समझ लीजिए आपके लिए गोल्डन चांस है। 269 का पूरा सीएचएसएल का बैच, जिसमें आपकी थ्योरी, सारे सब्जेक्ट्स की थ्योरी आपको पढ़ाई जाएगी। <clears throat> Testbook पास फ्री है और पीडीएफ नोट्स भी इसमें आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ 269 रुपीज में। और जितने लोग इस बैच को लेंगे, जितने भी लोग इस बैच को लेंगे कोड यूज करके, जैसे ही आप कोड यूज करोगे ना, आप एक लकी ड्रॉ में खुद को इंक्लूड इन्वॉल्व कर लोगे। एक लकी ड्रॉ में आपका नाम आ जाएगा, जिसमें एक्सक्यूज मी, मौका है आपके पास जीतने का एक कार, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ ऑफर अट्ठाईस से लेके इकतीस दिसंबर तक का है। तो जिसने बैच नहीं लिया है ये सबसे बेस्ट टाइम है, क्योंकि एक तारीख से आपके बैच के रेट्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आज का आपके सामने आने वाला है। The first question is up, जरा इसको ध्यान से देखिए और देखो क्या है क्या रहा है ये क्वेश्चन, जरा देखना, ठीक है, कि क्वेश्चन क्या है क्या रहा है। देखो जरा सारे लोग और बताओ। चलिए क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर देने की कोशिश करिए। It's here. Basically आपको बताना क्या है यहाँ पे, दिख रहा है? चलिए कह रहा है you are required to select the option that most appropriately describes the meaning of both the words and mark your response. Not और नॉट, हम दोनों को प्रोनाउंस कर रहे हैं नॉट से, दोनों को प्रोनाउंस किया जा रहा है नॉट, लेकिन नॉट का मतलब ये निगेटिव चीज दिखाता है, निगेशन, और इसका मतलब होता है गांठ। तो हमको वो ऑप्शन बताना है जिसने दोनों के मीनिंग को अप्रोप्रिएट तरीके से डिफाइन किया हो। Knot means to tie और fasten together and knot means to negate और डिनाई। यही तो सही आंसर है, ऑप्शन नंबर 1।
ठीक है, चलें आगे, लेट्स गो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। Before I eat them I will dash this and of pears. बताइए जरा आंसर। अभी आप हमको बता रहे थे ब्राइटनेस कम है, अभी बता रहे हो ब्राइटनेस ज़्यादा है। बेसिकली ये फॉन्ट्स आज के थोड़े से पतले हैं जो कि हर दिन बेटर होते हैं, तो मैंने बोला है वैसे टीम से। चलिए देखते हैं, बताइए आंसर फटाफट से सारे लोग। Before I eat them I will dash this of pears. क्या लग रहा है आंसर बताओ। अब यहाँ पे पेयर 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 सारे के सारे पेयर हैं, अलग अलग पेयर का अलग अलग मीनिंग होता है। एक वर्ड होता है P A I R pair, एक वर्ड होता है P A R E pair, और एक वर्ड होता है P E A R pair. इन तीनों का मतलब जरा ध्यान से समझिएगा। इसका मतलब होता है जोड़ा, है ना, दो चीजों को हम पेयर बोलते हैं, जोड़ा। पेयर का मतलब होता है किसी चीज को छीलना, पील ऑफ कह सकते हो आप, ट्रिम कह सकते हो या फिर पील ऑफ कह सकते हो। और पेयर एक फ्रूट होता है, पेयर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैं खाने से पहले मैं I will P A R E pare this pair of pears, I will pare this pair of pears. देखो सही हुआ कि नहीं। यही confusing words आज हम डिस्कस करने वाले हैं, तो सेशन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। एक बार सारे लोग जरा सेशन को लाइक कर दीजिए फटाफट से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए और बताइए answer. The children's father was refused dash at them at any time. The children's father was refused dash to them at any time. आज यही तो सवाल है आपका, आज confusing words ही तो हम पढ़ रहे हैं, बहुत मजेदार होने वाला है। बताइए जरा आंसर, लेट्स सी। चलिए All right, all right, all right. देखा, अब सुनो, क्वेश्चन कह रहा है the children's father was refused dash to them at any time. मतलब बच्चों के पिता को उन तक पहुँचने के लिए मना कर दिया गया, बच्चों से मिलने के लिए मना कर दिया गया। अब यहाँ पे हर एक वर्ड का आपको मतलब पता होना चाहिए। ये दो देखो एक्सेस हैं, इस एक्सेस का मतलब होता है किसी चीज तक पहुँच आपकी, ठीक है, और नीचे वाला जो एक्सेस है इसका मतलब क्या होता है, इस एक्सेस का मतलब होता है ज्यादा, कोई चीज अगर ज्यादा है तो उसको हम बोलते हैं एक्सेस। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन, पिता को बच्चों तक पहुँचने के लिए मना कर दिया गया, इनकार कर दिया गया। Option number one is the right answer, ठीक है, एग्जैक्टली। अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है until the constitution is dash the power to appoint ministers will remain with the president. क्या हो जाएगा? अमेंडेड। अमेंडेड जितने लोगों ने दिया है बिल्कुल सही आंसर है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ पे दो वर्ड्स आपको दिख रहे हैं, अफेक्टेड, इफेक्टेड, अमेंडेड, अमेंडेड। देखिए और ध्यान से देखिए, बताइए, अमेंड और अमेंड, इन दोनों का मतलब ये दोनों एक दूसरे के बेसिकली होते हैं सिनोनिम्स, ठीक है। इन दोनों का मतलब लगभग लगभग सेम होता है, इन दोनों का मतलब चीजों को सुधारने से होता है। लेकिन जब कानूनी दस्तावेजों को सुधारने की बात आती है तो हम अमेंडेड यूज करते हैं, ए वाला, ठीक। ऐसा इंग्लिश में कोई वर्ड नहीं है, ठीक। एक वर्ड होता है E F F E C T और एक होता है A F F E C T. ये नाउन होता है और ये वर्ब होता है। इसका मतलब होता है किसी चीज का प्रभाव और ये इसका मतलब होता है किसी चीज से प्रभावित। आंसर समझ में आया? प्रभाव और प्रभावित, ठीक है। आंसर क्या हो गया? Option number two is the right answer, ठीक। चलिए अगला सवाल देखिए जरा। कह रहा है the law obliged companies, the law obliges companies to pay dash wages to their employees. अब यहाँ पे कौन सा वर्ड आना चाहिए जरा बताएँगे हमको सब लोग? डेसेंडेंट, डिसेंट, डेसेंट या फिर डिसेंट, बताइए आंसर।
डिसेंट वेजेस, इज्जतदार वेजेस, मतलब सेंस तो ये निकल रहा है ना कि एक अच्छी खासी इतनी तो एजेस वेजेस देनी चाहिए कि मतलब कोई इंसान नॉर्मल गुजारा कर पाए। लॉ ने कंपनीज को बोला है कि आप अपने एम्प्लॉयज को कम से कम एक डिसेंट वेज प्रोवाइड करेंगे, एक डिसेंट वेज प्रोवाइड करेंगे। D E C E N T, decent is the right answer. ठीक, एक वर्ड आता है डेसेंडेड। डेसेंडेड का मतलब आपको पता है वंशज, आपने सुना होगा वंशज, पूर्वजों के वंशज होते हैं जो उनकी फैमिली में आगे आते जाते हैं वो वंशज होते हैं। डिसेंट का मतलब क्या होता है? डिसेंट का मतलब क्या होता है? मतभेद, डिसएग्रीमेंट। ठीक, और डेसेंट का मतलब क्या होता है? किसी चीज का नीचे जाना, है ना, कोई चीज नीचे जा रही है इसको हम बोलते हैं डेसेंट। वैसे that word is descend, sorry descent का मतलब होता है बेसिकली किसी चीज का ओरिजिन, ये किसी चीज का ओरिजिन है। D E S C E N D, descend का मतलब होता है नीचे जाना। ये सारे वर्ड्स देख लीजिए। ठीक, कोई चीज नीचे जा रही है तो डेसेंट। ठीक, डिसेंट का मतलब सभ्य, एक तरीके से सभ्य को हम डिसेंट बोलते हैं या फिर इज्जतदार। एक ऐसी सैलरी देनी चाहिए मिनिमम जिससे लोग गुजारा तो कम से कम कर पाए। ठीक, डेसेंट का मतलब ओरिजिन, डिसेंट का मतलब मतभेद और डेसेंडेंट का मतलब होता है वंशज। ये बात समझ में आई आपको? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखना जरा। कहता है government inspections dash a high degree of uniformity in the standard of service. बताइए, ensure, assure, insure, unsure. Yes, देखिए कौन आंसर दे पाता है इसका। क्या बात है यार, आज लोग गायब है बहुत सारे। हाँ, एक बार जरा सेशन को शेयर करके आइएगा आप लोग, सेशन को शेयर कर दीजिएगा और या तो अपने फ्रेंड्स के साथ, और सेशन को लाइक भी कर दीजिए अभी तक नहीं किया है तो। ठीक है, चलिए बताइए आंसर फिर। ओके ओके ओके, अब लोग कह रहे हैं इंश्योर। अब सुनना, इंश्योर का मतलब होता है किसी चीज को इंश्योरेंस करा लेना, किसी चीज का इंश्योरेंस करा लेना, बीमा करा लेना। अश्योर का मतलब होता है एक तरीके से किसी को गारंटी देना, किसी चीज का गारंटी देना। इसका मतलब होता है to make sure of something, मतलब किसी चीज को सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करना। और अनश्योर का मतलब है कि बंदा श्योर नहीं है, वो उसकी श्योरिटी नहीं है, वो कंफ्यूज्ड है उस चीज को लेके। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा, government inspections ensure a high degree of uniformity, सुनिश्चित करती है, है ना। Option number 3 is the right answer. बात समझ में आया? ठीक, चलिए अगला सवाल आपके पास ये रहा। Monica said she won't spend, जरा आंसर बताइए सारे लोग। Monica said she won't spend one dash on a perfume bottle until she knows that she loves the dash. अब देखें कौन बताएगा इसका आंसर। सेंट, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर दो सेंट लगेंगे। यहाँ पर एक वर्ड जो छुप रहा है वो है कैनन, सी ए एन ओ एन। जो वर्ड छुप रहा है वो कैनन है, ध्यान से देख लीजिए। कह रही है कि मैं एक पैसा खर्च नहीं करूँगी जब तक मुझे उसकी स्मेल पसंद नहीं आएगी। तो अच्छी खुशबू के लिए हम यूज करते हैं S C E N T, scent, ठीक। और सेंट क्या होता है? सेंट क्या होता है? 0.01 डॉलर। जैसे यहाँ पे सिक्के होते हैं ना, एक का सिक्का 2 रुपए, बोलते हैं मैं एक रुपया नहीं खर्च करूँगा इस पे। वैसे ही हम क्या बोलते हैं, फॉरेन्स में सेंट चलते हैं। तो C E N T cent बोले तो 0.01 डॉलर्स। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। बात समझ में आई? Option number 2 is the right answer. ठीक, बिल्कुल सही है। ठीक है, अब डिफाई का मतलब होता है किसी को इनकार कर देना मानने से, रिफ्यूज, है ना, किसी को मानने से इनकार कर देना। डीफी का मतलब होता है किसी को इतना पवित्र मान लेना कि लगभग उसको भगवान का दर्जा दे देना, किसी को भगवान मान लेना। ठीक, फॉर और फॉर का मतलब तो आपको पता है, किसी के लिए, और फोर का मतलब चार। कैनन्स का मतलब आपको पता है क्या होता है, बताइए। हाँ, कैनन्स, सबसे पहले जो ये वाला कैनन है इसका मतलब होता है कि जो गन्स वगैरह लगी होती हैं एयरक्राफ्ट में, कैनन्स होती हैं। और C A N O N canon का मतलब क्या होता है? बेसिकली किसी काम के लिए, किसी वर्क के रिगार्डिंग जो राइटिंग्स वगैरह होती हैं, जैसे कि ये काम अच्छा है सॉर्ट ऑफ, तो उनको हम कैनन्स कहते हैं। बाकी का कोई भी सेंस यहाँ पर नहीं बन रहा है, सिर्फ एक वर्ड है जो सेंट है, ऑप्शन नंबर 2। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए जरा। Robin Hood decided to dash money from the owner of a dash company and give it to the poor.
लास्ट वर्ड है आपका अफेक्शन। ये हमको बहुत परेशान कर रही है, चलिए बताइए। So Robin Hood decided to dash money from the owner of a dash company and give it to the poor. Robin Hood क्या करता था? स्टील कंपनी के, है ना, स्टील कंपनी के ओनर से पैसा चुरा के गरीबों को देता था। स्टील का मतलब चुराना, और स्टील होता है क्या, अलॉय, जिसके बर्तन वगैरह बनते हैं। तो आंसर हो जाएगा ना ऑप्शन नंबर वन। सीधा सीधा आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन। कोई डाउट इसमें? ठीक। अब यहाँ पे वेव का मतलब होता है ऐसे कि I am waving hands, किसी चीज को ऐसे हिलाना, वेव करना। इस वाले वेव का मतलब होता है किसी चीज को ना मांगना जो आपका हक है, इसको हम वेव कहते हैं। Wave, W A I V E, है ना, किसी ऐसी चीज को मांगना जिस ना मांगना जिस पे आपका हक है, आप नहीं मांग रहे हो। कैनवसिंग, कैनवसिंग का मतलब क्या होता है पता है आपको? बेसिकली एक वर्ड होता है सी ए एन वी एस, ये सिंगल एस वाला है। There is this term and there is this term, ठीक। कैनवसिंग ऐसा नहीं लिखा लिखता, डबल एस वाला I N G हो सकता है, ये वाला नहीं। कैनवस का मतलब होता है वो मोटा कपड़ा जिससे शूज वगैरह बनते हैं, है ना। आपने वो सुना होगा कि कैनवस शूज, है ना, जो पीटी वाले शूज होते हैं वो कैनवस के बनते हैं। और डबल एस वाला जो कैनवस होता है इसका मतलब होता है वोट मांगना, वोट मांगना। तो इनका तो कोई सेंस नहीं बना, ठीक। अफेक्शन का मतलब होता है प्यार या दुलार, और अफेक्टेशन का मतलब क्या होता है? ऐसा बोली, ऐसी speech that is not sincere at all, ठीक है। चमड़ा नहीं होता है कैनवस, चमड़ा नहीं होता है, है ना। कैनवस एक मोटा सा थिक सा क्लॉथ होता है, कपड़ा होता है, ठीक। चलिए अगला देखिए, I turn dash when I drop the water dash. School में पीटी करते थे, याद है, पीटी शूज जो होते थे व्हाइट वाले, वो कैनवस के बनते थे, ठीक। बताओ कौन देगा इसका आंसर? क्या बात है, देखें जरा। हम्म, Very good. I turn dash when I drop the dash water dash. Basically देखो, टर्न पेल का मतलब क्या होता है? डर जाना, घबरा जाना, ठीक है, दुखी हो जाना। Turn pale, pale basically it's yellow colour, इसको बोला जाता है येलो को आप पेल बोल रहे हो, ठीक है। और पी आई एल पेल एक कंटेनर होता है, कुछ इस टाइप का कंटेनर टाइप का है जिसके ऊपर हैंडल लगे होते हैं, पकड़ा जाता है, इस टाइप के कंटेनर को हम बोलते हैं पेल। तो पानी का बर्तन गिरा दिया तो डर गए कि अब मम्मी अब कुटाई करेंगी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। मुझे पता था मैक्सिमम लोग ये देंगे और ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया सवाल है, मैक्सिमम लोगों ने यही आंसर दिया था, कम से कम 95% लोगों ने ऑप्शन नंबर वन आंसर दिया था जी। ऑप्शन नंबर वन मैक्सिमम लोगों ने यहां पर आंसर दिया था, आपको पता है क्यों नहीं होगा? I turn ball, चलो I turn ball तो एक तरीके से लॉजिक दे रहा है। B A W L ball का मतलब जानते हो क्या होता है? बहुत तेज से चीखना, शाउट करना। हमको यहाँ पे नाउन चाहिए था और ये बॉल एक वर्ब होता है, तो कैसे ये आंसर हो गया हमको पहले ये बताओ। हाँ बताओ, ये आंसर है कहीं? ठीक है, डन। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन is आप, ये क्वेश्चन 95% लोग गलत किए हैं एग्जाम में जब आया है, याद रखना, तभी मैं confusing words आपको करवा रही हूँ आज। अब बताइए, क्योंकि इन वाले क्वेश्चन में सबसे ज्यादा चांसेस होती हैं सवालों के गलत होने की। So will the master give me a special dash now that I am on the honour dash? बताइए जरा, will the master give me a special dash now that I am on the honor dash? कौन बताएगा आंसर? चलो, कॉम्प्लीमेंट कह रहे हैं लोग। Will the master give me a special compliment? अब चलिए आपको दोनों का मीनिंग बता दूं। इस वाली कॉम्प्लीमेंट जहां पर पी एल आई होती है स्पेलिंग में, जब पी एल आई होता है तो इसका मतलब होता है तारीफ, ठीक। और ये वाला जो कॉम्प्लीमेंट होता है इसका मतलब होता है पूरक। जो चीज पूरा करती है वो कॉम्प्लीमेंट होती है। जैसे कि कोई हस्बैंड है, वो बोल रहा है my wife is my compliment, मेरी वाइफ मुझे पूरा करती है। My wife compliments my life, वो मेरी लाइफ को पूरा करती है। तो पूरक को हम कॉम्प्लीमेंट कहते हैं, जिसका कोई सेंस नहीं बन रहा यार गिवन स्टेटमेंट में। बिल्कुल गलत आंसर दिए हो, फिर से सोचिए जरा। Will the master give me a special role now that I am on the honor roll? आपको याद है स्कूल में रोल नंबर्स होते थे? याद है कि नहीं बताइए, किसको किसको याद है? स्कूल में आपके रोल नंबर्स होते थे।
आपकी उपस्थिति बताते थे, मतलब आप एक तरीके से आपका सिंबल होता था आपका रोल नंबर, रोल नंबर, कोई किस तरीके से कहीं पर अपीयर हो रहा है, रोल है वो, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा roll and roll, option number four, option number two. बात समझ में आई? ठीक है, चलिए अब यहाँ पर पहले इंजीनियस और इंजेनुअस का मतलब भी समझ लीजिए। इंजीनियस क्या होता है? एक बुद्धिमान इंसान, जीनियस इंसान, ठीक। और इनजेनुअस का मतलब क्या होता है? इंजेनुअस का मतलब जो लोकल है, है ना। इंजेनुअस का मतलब क्या चीज होती है? लोकल चीजें, राइट राइट। या फिर सिंसियर या फिर ट्रस्टिंग को भी आप बोल सकते हैं। सिंसियर है, ट्रस्टिंग है, भरोसेमंद इंसान है, इंजेनुअस है, ठीक है। चलिए, बिल्कुल बहुत जरूरी है, मॉर मॉक को अभी से देना बहुत जरूरी होता है, ठीक। मर्ज का मतलब मिला देना, इमर्ज का मतलब सामने आना किसी चीज का, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताना। The barmaid had a dash smile when pouring the shot of dash. Yes guys, my roll number was 4. School में मेरा रोल नंबर 4 हुआ करता था, I still remember. चलिए आंसर दीजिए फटाफट से। चलिए, the barmaid had a dash smile when pouring the shot of dash. Rye and rye. सोच के आंसर बताइएगा। Rye and rye, bale, rye, elusive या फिर कोलिजन और कोल्यूजन। चलिए सोचिए और बताइए आंसर फटाफट से। Barmaid had a dash smile when pouring us the shot of dash. Uh, rye basically, R Y E, rye एक तरीके का ग्रेन होता है गाइस जिसकी अल्कोहल बनती है, ठीक है। एक तरीके का ग्रेन है ये, अनाज है, इससे अल्कोहल भी बनती है, तो इसी को हम कह रहे हैं शॉट ऑफ राय, ठीक। जब उसने एक शॉट डाला राय का, अल्कोहल का, तो she was smiling, मतलब एक तरीके से, अ, राय का मतलब होता है जब आप स्माइल कर रहे हो किसी मुश्किल सिचुएशन में, आप स्माइल करने की कोशिश कर रहे हो, इसको हम बोलते हैं डब्ल्यू आर वाई राय। तो यही एक वर्ड है जो यहाँ पे सूटेबल लग रहा है, यही दो यहाँ पे वर्ड्स हैं जो पूरे में सूटेबल लग रहे हैं।
ठीक है, गलतियां हो रही हैं कोई टेंशन नहीं है, लेकिन जब आप इसको रिवाइज कर लोगे पढ़ने के बाद तो फिर आपकी गलतियां नहीं होंगी। ठीक, बेल सबको पता है, जब कोई जेल जाता है तो उसको बेल मिलती है। ठीक है, बी ए एल ई बेल का मतलब होता है एक bundle, group. One word substitution में हमने किया है ना, बंडल और ग्रुप को हम कहते हैं। ठीक, इल्यूसिव, इल्यूसिव कोई ऐसी चीज होती है जिसमें सक्सेसफुल होना बड़ा डिफिकल्ट होता है, ऐसी चीज को इल्यूसिव कहा जाता है। और इल्यूसिव वो आइडिया होता है दैट इज नॉट ट्रू, जो चीज सच नहीं होती है। कोलिजन का मतलब होता है टकराव, और कोल्यूजन का मतलब होता है लोगों के बीच का अग्रीमेंट। इसका मतलब है टकराव, है ना, टकरा जाना बेसिकली, और इसका मतलब है अग्रीमेंट लोगों के बीच का। तो आंसर हो क्या गया? Option number two is the right answer. बाकी कोई भी वर्ड यहाँ पे सूटेबल नहीं था। ठीक, चलो आगे, लेट्स गो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहता है this is my favourite dash of jeans, this is my favourite dash of jeans, this is my favourite pair pair pair. तीनों पेयर का मीनिंग अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, बताइए तीनों पेयर का मीनिंग आपको बताया गया था। पेयर इज अ फ्रूट, ये एक फ्रूट होता है, इसका मतलब होता है जोड़ा, और इसका मतलब क्या होता है, किसी चीज को छील देना या काट देना। ठीक है, ट्रिम कह लो या फिर किसी चीज की स्किन निकालना। ठीक, तो आंसर हो जाएगा pair of jeans. Jeans, trousers, pants, skirts, pants, slippers, इनके साथ हम पेयर्स लगाते हैं, पी ए आई आर। ठीक है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखो जरा। So candidate must dash by the instructions given by the invigilator. बिल्कुल है, सही है। सेशन को अब तक लाइक नहीं किया है तो आप लोग लाइक भी कर दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। अबेट, अबोर्ड, अबाइड या फिर अवॉइड। अबेट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को हल्का करना, लेस स्ट्रॉन्ग बनाना, to make something less strong, इसको बोलते हैं हम अबेट। ठीक, अबोर्ड होता है जहां पे कोई इंसान रह रहा है, उसको हम अबोर्ड बोलते हैं, वेयर वन लिव्स। ठीक, अबाइड का मतलब होता है स्ट्रिक्टली फॉलो करना किसी चीज को, स्ट्रिक्टली फॉलो। और अवॉइड का मतलब होता है नजरअंदाज करना। तो आंसर सीधे सीधे ऑप्शन नंबर थ्री हो गया ना। इनमें से जितने वर्ड्स है एक ही वर्ड ऐसा है जिसके बाद बाय लगता है, abide by something, abide by the rule, abide by the instructions. ये बात समझ में आई? ठीक है, क्या हो जाएगा? कैंडिडेट्स को जो इन्विजिलेटर इंस्ट्रक्शंस देता है उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। ठीक, चलिए क्या हो जाएगा? पीक एंड पीक में आपसे पूछा क्या गया है, जरा बताओगे? पीक एंड पीक में क्या पूछा गया है, जरा फटाफट से बता दीजिए। ठीक है, सब लोग ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं, देखिए और बताइए जरा, देखिए और आंसर बताइए। People are saying option number A, let's see, आ जाओ। पीक एंड पीक सुना होगा आपने, पीक अबू सुना है ना सबने, पीक अबू मतलब किसी से आप छुप के एक बार ऐसे किसी के सामने आ रहे हो, this is called peek अबू। ठीक है, छोटे बच्चों के साथ अक्सर आप करते हो उनसे छुप के पीक अबू। ठीक, सो पीक का मतलब होता है कहीं से झांकना, और इस वाली पीक का मतलब होता है किसी चीज की ऊंचाई, किसी चीज की चोटी। तो पढ़िए जरा, peek means to look quickly और furtively and peak means the point at top of mountain. Option number 1 is answer. ठीक है, बिल्कुल सही है, बात समझ में आई सबको? ठीक, the next question is आप बताइएगा, immolate and emulate, immolate and emulate, जरा आंसर दीजिए फटाफट से, सारे लोग देखो और आंसर बताओ मुझे। Let's see, कुछ लोग ए कह रहे हैं, कुछ लोग बी कह रहे हैं। इमोलेट का मतलब होता है कहीं पर बलिदान दे देना, बलिदान देना या फिर सैक्रिफाइस करना, कॉम्प्रोमाइज करना। ठीक है, और इम्यूलेट का मतलब होता है आप किसी को एकदम बोलते हैं ना कि, अम, आप अगर आप किसी को पसंद करते हो तो आप उसी को फॉलो करते हो, फिर उसी के जैसा बनना चाहते हो, तो इसको हम इम्यूलेट कहते हैं। आंसर हो जाएगा immolate means to sacrifice and emulate means to follow someone out of admiration. Option number 1, option number 1। चापलूसी भी कह सकते हो आप, ठीक है, यस राइट। चलो नेक्स्ट देखो जरा, S T A I R आपसे पूछा गया है इन क्वेश्चन में जहां पे ये वर्ड सही से यूज है आपको वो बताना है, बताइए। Let's see कौन देने वाला है आंसर यहां पर।
देखिए दो वर्ड्स होते हैं हमारे पास, दोनों वर्ड्स को ही हम प्रोनाउंस करते हैं स्टेयर, ठीक, दोनों ही स्टेयर हैं। दोनों में डिफरेंस क्या है? ये वाला स्टेयर होता है सीढ़ी, ठीक है, और इस वाले स्टेयर का मतलब होता है किसी चीज को देखना या घूरना, घूरना या फिर देखना, इसको हम स्टेयर कहते हैं। तो पहला कह रहा है the spiral stair act as a viewing platform, बिल्कुल सही है, स्पाइरल स्टेयर्स होती है ना, आपने देखा होगा कहीं कहीं, ठीक, स्पाइरल स्टेयर्स होना चाहिए बेसिकली। तो ये वाला आपका सही है, बाकी तीनों में जहां तक मुझे लग रहा है स्टेयर लगेगा, देखने वाला। They can stare adversity बिल्कुल सही है। Rahul could only muster up a blank stare at this point, ठीक है, बाकी तीनों में स्टेयर लग रहा है। ये जितने भी आपके वर्ड्स हैं ना कंफ्यूजिंग वाले, कहीं नोटबुक पे नोट करते चलिए, सेशन आपका रेयरली आता है। confusing words वाला मैंने स्पेशल सेशन आज ऐड करवाया है, ठीक है, तो इतनी कॉमनली ये सेशन आता नहीं है, तो सोच समझ के आंसर दीजिए और नोट भी करते चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, बताइए। चलो, ओके, देखा, okay okay okay, bridle and bridal, bridle and bridal. अब यहाँ पे क्या समस्या है? कई बार मैंने देखा है क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आते हैं, बहुत से लोग ब्रिडल की जगह ब्राइडल लगाते हैं। ब्राइडल का मतलब होता है ब्राइड से रिलेटेड। आजकल बहुत ये टर्म सुन रहे होगे ना, बड़ी शादियां हो रही है, इंस्टाग्राम खोलो दस पंद्रह लोग निपट चुके होते हैं, शादी कर चुके होते हैं, चल रहा है ना ये सीजन है आजकल। तो ब्राइडल तो सबने सुन रखा होगा, ब्राइडल का मतलब होता है ब्राइड से रिलेटेड। तो प्लीज ऐसे इतना मजाक, मतलब इतना फनी हो जाता है वो सीन जहां पे ब्रिडल का इस्तेमाल होना होता है, लेकिन ब्राइडल यूज करते हैं। ब्रिडल होता है एक तरीके से घोड़ों को नहीं लगाया जाता है, साइड में ऐसे लगा होता है घोड़ों के कुछ, है ना, जो गियर पहनते हैं ब्लैक ब्लैक कलर का, उसको हम ब्रिडल कहते हैं। आप लगाम भी कह सकते हो, ठीक है जी जी, लगाम।
आई बात समझ में? तो answer is bridle is a head gear use to control a horse. लगाम को हम ब्रिडल कहते हैं और ब्राइडल ब्राइड से रिलेटेड, दुल्हन से रिलेटेड, ठीक है। ये दूल्हे, ये घोड़े को दुल्हन बना देते हैं। चलिए अगला सवाल देखो, बॉल्ड एंड बॉल्ड, दोनों बॉल्ड हैं यहाँ पे, देखिए और फटाफट से बताइए। बॉल्ड, लेट्स सी, आंसर दो। मतलब सेशन को जब तक हम कहेंगे नहीं, सेशन को लाइक नहीं करोगे ना, है ना। नाउ I know कि मतलब बिना कहे सेशन को इनको लाइक ही नहीं करना है, क्योंकि मैं तो मैम का सेशन है, मैम अपने लिए पढ़ा रही है, ठीक है, अपने लिए पढ़ा रहे हैं। बताइए, ऑप्शन नंबर ए बता रहा है ब्रिडल ग्रूम को लगा होता है। हाँ हाँ, वैसे शादी के बाद ग्रूम को भी ब्रिडल लग जाते हैं, दैट्स लॉजिकल एज वेल। बताओ जरा, बॉल का मतलब होता है किसी चीज को गोल बना देना, है ना। किसी चीज को बॉल होती है सबको पता है, गोल सी बॉल होती है सबको पता है, जो जिससे क्रिकेट खेलते हैं। बॉल्ड जब वर्ब की तरह यूज होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज को गोल बना देना, ठीक है, गोल बना देना। और बॉल का मतलब है चीखना। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था बॉल, जो पानी वाला था ना, पानी वाला जो क्वेश्चन था उसमें ये वर्ड था, तो मैंने आपको बताया था इसका मतलब होता है चीखना, शाउट, चिल्लाना या चीखना। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, वन, ठीक। गोल बना देना is bawled, loud cry, option number one, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the next question is up. Brood या फिर ब्रूड। सबसे ज्यादा हमको प्यारे वो लोग लगते हैं जो क्लास में आके बोलते हैं कि रिकॉर्डेड सेशन है। मन करता है कि उनके गाल खींच ले, इतने क्यूट लगते हैं हमको ऐसे लोग। रिकॉर्डेड वीडियो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उठा के क्लास से बाहर फेंक देंगे हम, दो तीसरी बार लिख मत दीजिएगा रिकॉर्डेड। चलो, ब्रूड एंड ब्रूड, मतलब यहाँ पे टीचर खड़े होकर अपना गला फाड़ रहा है इतनी ठंड में, रिकॉर्डेड सेशन। ये बड़े गवर्नर हैं, इनसे पूछा गया है, जज आए हैं सुप्रीम कोर्ट के, चीफ जस्टिस बैठे हैं आके, फैसला सुनाएँगे रिकॉर्डेड है कि लाइव है, बेवकूफ। चलिए बताइए बाकी लोग। ब्रूड एंड ब्रूड, आपने सुना होगा कॉफी फ्रेशली ब्रूड, कैफे वगैरह में जानते हो तो डेफिनेटली आपने पढ़ा होगा फ्रेशली ब्रूड कॉफी, है ना। अब मैंने बहुत बड़ा आपको आइडिया दे दिया है, देखिए और बताइए। फ्रेशली ब्रूड कॉफी क्या होता है? ब्रू का मतलब फ्रेशली ब्रूड कॉफी या फ्रेशली ब्रूड बियर भी होता है। तो वैसे यहाँ पे तो बियर वाला मीनिंग लिखा हुआ है, बियर नहीं एक्चुअली बेयर, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं लोग, ठीक है ठीक है। ब्रूड गलत समझ लिया आपने, बेबी कैट्स को, अरे कैसी बात कर रहे हो, ग्रुप ऑफ बेबी कैट्स, ये कौन ऑप्शन नंबर फोर बता रहा है? हाँ, कौन ऑप्शन नंबर फोर बता रहा है? ये बेबी कैट्स को कहते हैं ब्रूड। बेबी कैट्स को ब्रूड नहीं बोला जाता है, किसको बोला जाता है? ग्रुप ऑफ बेबी बर्ड्स बोला जाता है, जो एक समय पे इकट्ठा बॉर्न हुए होते हैं, छोटे छोटे होते हैं ना हैचलिंग्स, उनको ब्रूड बोला जाता है उनकी फैमिली को। ठीक है, आराम से जीडी वाले लोग कर सकते हैं इस वाले सेशन को। आप तो मैं कह रही हूँ पूरा सीएचएसएल वाला सेशन लीजिए जीडी वाले, बिल्कुल इजी, आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। जीडी का और सीएचएसएल का इंग्लिश सिलेबस बिल्कुल सेम है। अब आए दोनों वर्ड्स, देखो और आंसर दो इसका। Let's see, देखिए और बताइए जरा। देखा? ओके, चलो, कॉम्प्लीमेंट एंड कॉम्प्लीमेंट, आई वाला तारीफ और ई वाला पूरक, क्या आंसर हो जाएगा? ये बात पूरा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, किसको पूरा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है? यार थोड़ा सा प्रॉब्लम आज होगी, आज थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए, कल से प्रॉबेबली आपकी स्क्रीन साफ दिख जाएगी आप लोगों को, थोड़ा सा आज मैनेज करना पड़ेगा यार, I am sorry for that. ठीक है, कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है तारीफ, polite expression of admiration, and compliment means a thing that contributes extra features to something else, option number two. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो, कॉडलिंग एंड कॉडलिंग, दो वर्ड्स हैं, दोनों की प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम है, कॉडलिंग, लेकिन स्पेलिंग में थोड़ा सा अंतर है। ठीक है, थोड़ा सा अंतर है, बताइए जरा।
Let's see. Surabhi, you can define complimentary that way as well. ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री को आप इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हो। जैसे आप कहीं जाते हो, आ, किसी होटल में गए हो, आ, तो बोलता है कि ma'am drinks are complimentary, drinks are complimentary, आपके फूड के साथ ड्रिंक्स आर कॉम्प्लीमेंट्री। उसके कहने का सेंस होता है कि ड्रिंक्स आपके लिए बिल्कुल फ्री हैं जो आपके साथ और ऐड करी जा रही हैं, तो एक्स्ट्रा चीज़ मतलब खाने को आपका पूरा भी कर रही हैं प्लस आपको एक्स्ट्रा भी हो रही है वो चीज़। ठीक है, तो डिफाइन आप कॉम्प्लीमेंट्री को इस तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक, चलो कॉडलिंग, कॉडलिंग सिंगल डी वाला जो कॉडलिंग होता है ना, पता है इसको क्या कहते हैं? कच्चे सेब, कच्चे एप्पल्स को कॉडलिंग बोला जाता है। जो ग्रीन एप्पल्स होते हैं ना, कच्चे होते हैं, उनको भी हम कॉडलिंग कहते हैं। ठीक है, और अनराइप एप्पल सब में ही देखो पाइनएप्पल लिखा है। अच्छा, इसमें ऑरेंज लिखा था, इसमें पाइनएप्पल लिखा था। अगली ट्रीटिंग नहीं, टेंडरली ट्रीटिंग। कॉडलिंग का मतलब होता है बहुत अच्छी तरीके से किसी चीज को ट्रीट करना, बहुत सॉफ्टली अच्छी तरीके से ट्रीट करना is coddling. So option number one is C. कौन बोल रहा है? अगली एकदम उल्टा ही कर दिया, अर्थ का अनर्थ कर देते हो आप लोग यार। Option number one is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। अब कहता है ड्रॉट, दो वर्ड्स हैं, दोनों का प्रोनाउंसिएशन पाइनएप्पल क्यों नहीं होगा मैम? रिबेलियन बॉय, अपना नाम बताइए, आपका असली नाम क्या है, फिर मैं बताऊं ऐसा क्यों नहीं होगा। चलिए इमेजिन कर लेते हैं आपका नाम आपके पेरेंट्स ने रखा है श्याम, तो मैं क्या आपसे क्वेश्चन पूछूँगी कि इसका नाम आपका नाम श्याम क्यों है, राम क्यों नहीं है? मैं क्वेश्चन कर सकती हूँ, श्याम क्यों है भाई, राम क्यों नहीं है? नहीं कर सकती ना, बस वही चीज है यार। चलो आई बात समझ में। चलिए क्वेश्चन कह रहा है ड्रॉट एंड ड्रॉट। सबको पता है D R O U G S T, drought का मतलब क्या होता है? जो सूखा पड़ जाता है, है ना, सूखा पड़ जाता है। Low rainfall, low rainfall, low rainfall, low rainfall, मतलब चारों में ड्रॉट का मीनिंग सेम दिया है। अब आपको ड्रॉट का मतलब पता होना चाहिए। ठीक है, एक बार में कुछ पी लेना, एक बार में कुछ पी लेना, that is draught, D R A U G H T. Act of eating, no. Single act of drinking, ये बिल्कुल सही है। Single act of drinking and drought means prolong period of flood वाला तो पहले ही गलत है यार। ठीक है, क्या हो जाएगा? क्राइंग लाउडली गलत है, आंसर हो जाएगा ये वाला, ड्रिंकिंग और low rainfall, option number two, drinking and low rainfall.
समझ में आ गई बात? ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो जरा क्या कहता है। इरप्शन, दोनों वर्ड्स की स्पेलिंग में बस आई और ई का अंतर है, ठीक है। इरप्शन, सुजीत मैं आज सच कुछ लिख ही नहीं रही हूं तो आपको एनोटेशंस की इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी कुछ खास, ठीक है। नेक्स्ट देखो जरा क्या बोल रहा है आपसे, इरप्शन। ये जो आई वाला इरप्शन होता है ना, इसका मतलब होता है कहीं पर एक तरीके से घुसपैठ कर लेना, इसको इरप्शन बोला जाता है, घुसपैठ से रिलेटेड होता है ये, ठीक। तो देखिए भाई, टाइप ऑफ इन्वेजन ये सही है, हो सकता है इन्वेजन, इन्वेजन ये गलत है। और इरप्शन का मतलब होता है किसी चीज का धीरे धीरे क्या होना, इरप्ट होना, टूटना, इरप्ट होना। एंटी क्लाइमैक्स गलत, authoritative, instance of erupting, option number three is the right answer. देखिए जरा, आ रही है बात समझ में सब लोग? डन, चलो आगे। The next question is आप, इसका आंसर बताना जरा। इनजेनुअस और इंजीनियस, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया है, बताओ। इंजेनुअस और इंजीनियस, देखते हैं इन दोनों में कौन डिफरेंशिएट कर पाएगा। Let's see, सब लोग बताइए, कोशिश करिए और आंसर दीजिए। ठीक, चलिए देखा सबने। ओके, सो इंजेनुअस और इंजीनियस, आपको इस वाले वर्ड को जीनियस से याद रखना है। जीनियस होता है एक बहुत ही बुद्धिमान इंसान, ठीक है, बिल्कुल बुद्धिमान इंसान जो होता है वो जीनियस होता है। इनजीनियस, इनजीनियस का मतलब बिल्कुल क्लेवर है, बुद्धिमान है, उसका दिमाग बहुत अच्छा है। ठीक, तो पहले इसको ढूंढते हैं। क्लेवर हो सकता है, क्लेवर ठीक है, डिजास्टर नहीं है, क्लेवर ठीक है, एक तो हट गया। अब इनजेनुअस बहुत ही समझ लीजिए नॉर्मल है, सिंपल है, साधारण इंसान है, उसके लिए आप इनजेनुअस यूज कर सकते हो, बहुत छलावा नहीं है उसमें कोई। ठीक है, सिंपल बिल्कुल सही, ये तो आंसर लग रहा है, डिजास्टर नहीं, इंजेनुअस मीन सिंपल, अरे ये तो पहले ही गलत था, पेशेंस नहीं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, option number one is the right answer. ये बात समझ में आई सबको? ठीक, बहुत ही सिंपल इंसान जिसमें कोई छलावा दिखावा नहीं है, इंजेनुअस। और इंजीनियस, जीनियस से याद रखना, वाइस, क्लेवर। ठीक है, चलिए the next question is up. ये कहाँ से जू से भागते भागते मेरे क्लास में एक दो लोग आ जाते हैं भाई। हाँ लल्ला, तुमको पढ़ाई नहीं करनी है तो तुम यहाँ पे कहाँ कहाँ आप भटक रहे हो भैया? पता नहीं है हम कितनी तारीफ करके इज्जत के साथ क्लास के बाहर भेजते हैं, पता नहीं है क्या? इज्जत मिलेगी मुफ्त में, तारीफ भी हो जाएगी थोड़ी बहुत, तो मत आया करो क्लास में, है ना? पढ़ाई करनी हुआ करे तो डेफिनेटली आया करो। चलिए क्वेश्चन देखिए, ordinance and ordinance, ordinance and ordinance कौन है मैम? अरे उड़ा दिया, ऐसे लोग को क्लास में रखते नहीं है हम। ऑर्डिनेंस एंड ऑर्डिनेंस, आंसर बताइए जरा। हम लिटरली चाहते हैं मेरे क्लास में भले ही चार आए, चार लोग आए, लेकिन चारों पढ़ने वाले होने चाहिए, दैट्स इट। चलो ऑर्डिनेंस एंड ऑर्डिनेंस, सिर्फ एक आई का अंतर है, देख लीजिए। सी I S F के लिए ले सकते हो, बिल्कुल क्लास ले सकते हो। ऑर्डिनेंस एंड ऑर्डिनेंस, सिर्फ एक आई का अंतर। ऑर्डिनेंस का मतलब होता है गन्स वगैरह, गन्स कह लो, वेपन्स, गन्स, आर्टिलरीज, ठीक है। Ordnance, artillery, artillery, complaint letter नहीं होगा, आर्टिलरी, ये तीनों देखो सही है। ऑर्डिनेंस का मतलब होता है अथॉरिटी, है ना, राज करना, अथॉरिटी, तो कंप्लेंट लेटर नहीं होता, अथॉरिटिव होता है, ये तो गलत था, mental disorder. Option number two is the right answer. देखिए जरा, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को, मैक्सिमम इनमें से पीवाईक्यूज हैं, ये सारे वर्ड्स डिफरेंट एग्जामिनेशन में, और वर्ड तो इनमें से हर एक पूछा गया है आपसे, ठीक है, हर एक वर्ड आपसे पूछा गया है इसमें, ठीक। चलें आगे, let's go, the next question is up. Stationery and stationery, stationery and stationery, बताइए जरा आंसर सारे लोग।
चलो। ऑप्शन नंबर डी आंसर आ रहा है, स्टेशनरी। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि कौन से स्टेशनरी का मतलब क्या होता है। जब स्टेशनरी में ए आता है ना तो इसका मतलब होता है कोई इंसान रुका हुआ है, बिल्कुल स्टिल है, ठीक। लेकिन जब ई आता है तो मतलब पेन, पेंसिल, ऑफिस का जो सामान होता है उसको स्टेशनरी बोलते हैं, ठीक है। ए वाला मूविंग रैपिडली नहीं होता, स्टैंडिंग स्टिल होता है, स्टैंडिंग स्टिल, इसको हटाओ। अब राइटिंग मटेरियल कहाँ है? इसमें राइटिंग मटेरियल है, इसमें, इसमें भी तो राइटिंग मटेरियल है। स्टेशनरी मीन्स मूविंग रैपिडली। अच्छा, मैंने ये क्यों मार्क किया है? Option number four is the right answer. Option number four is the right answer, ठीक है। म्यूजिकल एसेंस आज थोड़ी सी डिफरेंट पीपीटी आई है, शायद कल से ठीक हो जाए, don't worry, कल से डार्क हो जाएँगे, ठीक है। चलें आगे। इसरो असिस्टेंट, यस सौरभ कर सकते हैं आप बिल्कुल। Route, both the terms are root. देखिए फिर आंसर बताइए। रूट कौन देगा इसका आंसर? सब लोग बताओ जरा। रूट मतलब जड़ किसी चीज की, किसी चीज का बेस, किसी चीज का फाउंडेशन। और इस रूट का मतलब होता है रास्ता, बोलते ना शॉर्टेस्ट रूट बताना मुझे, रास्ता, कोर्स ऑफ एक्शन, रास्ता। अब देखो जरा, एक्सटीरियर नहीं होता, सीलिंग नहीं होता, फाउंडेशन होता है, ठीक। तो course of travel, course of travel, book of travel, option number three is the right answer. देखिए, ठीक है, सबको क्लियर? चलिए the next question is out. अगला सवाल देखो और बताओ। प्रॉफिट, प्रॉफिट एंड प्रॉफिट, दोनों की स्पेलिंग ध्यान से देखिए, दोनों की स्पेलिंग देख लो, प्रोनाउंसिएशन लगभग सेम है दोनों की। बताइए जरा आंसर। अरे यार, थोड़ा पहले क्यों नहीं आप लोग बता देते हो मुझे? कुछ नहीं देखा आपने।
तो हम दुखी हैं इससे। अपने आप ही आंसर दिखा देना इनको, हमसे पूछा करो तुम। प्रॉफिट होता है जो फायदा होता है, प्रॉफिट, प्रॉफिट होता है मसीहा, मैसेंजर ऑफ गॉड, ठीक है, मैसेंजर ऑफ गॉड। अब मैसेंजर ऑफ गॉड से पता नहीं मेरे दिमाग में राम रहीम क्यों आते हैं। था ना उसकी मूवी कोई ऐसी शायद मैसेंजर ऑफ गॉड करके, पता नहीं अजीबो गरीब, पता नहीं यार। एक दिन मेरा एक फ्रेंड मुझे उसके गाने दिखा रहा था, पता नहीं लोगों को क्या है यार उससे इतना ऑब्सेशन, सीरियसली पता नहीं क्या स्कूटर पे बैठ के उड़ रहा है, आई डोंट नो बंदा क्या करना चाह रहा था। कहता अनन्या तुम्हें बहुत मस्त चीज दिखाओ, मैंने कहा अच्छा दिखाओ बहुत मस्त चीज, और खोल के उसे गाने दिखा रहा है। मैंने कहा सीरियसली मेरा दिन वैसे ही बहुत खराब जा रहा है, तुम और खराब कर रहे हो। चलिए आंसर बताइए, morning and morning, let's see, morning and morning, answer बताओ सारे के सारे जल्दी जल्दी, क्या लग रहा है आंसर? मॉर्निंग सुबह, मॉर्निंग विलाप, ठीक है, मॉर्निंग का मतलब होता है रोना, कराहना, विलाप करना। आंसर क्या हो जाएगा? Day break and mourning means lamentation, रोना, ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए very good, next question is up. Answer बताओ जरा फटाफट से। थ्रोन, एक आखिरी क्वेश्चन करते हैं, है ना, इसके बाद वाला आपका असाइनमेंट है। देखिए जरा, throne, T H R O N E throne, T H R O W N throne, फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा। थ्रोन का मतलब होता है क्या? ताज, ताज, सत्ता आपके हाथ में, और थ्रोन का मतलब फेंक देना, फेंक देना। तो इसका मतलब sovereign, chair of sovereignty, throne का मतलब होता है। ये आंसर हो सकता है, ये आंसर हो सकता है, ये आंसर नहीं हो सकता। थ्रोन मीन्स टेकन इन, नहीं, थ्रोन का मतलब हर्ल अवे, फेंक देना। Option number 3 is the right answer. ठीक, चलिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, that is your assignment question. इसका आंसर मुझे सारे लोग बताओगे। इन दोनों रेच का मतलब, दोनों रेच का मतलब आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है। तो ये session basically it's very very interesting. इसका पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूँगी सेशन ओवर होने के बाद मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, जो कि है Ananya ma'am underscore testbook, ठीक है। तो आपको सिंपली ये टेलीग्राम ज्वाइन करना है, Ananya ma'am underscore testbook.
ठीक है, आई बात समझ में, क्लियर? बाकी गाइस आप लोगों के लिए ये क्या है, year end of year, end of year जो सेल है, इसमें आप लोगों को एंड ऑफ ईयर सेल में आप लोगों को testbook की SSC CHSL की कंप्लीट सुपर कोचिंग सिर्फ 269 की मिल रही है। मतलब ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई कोचिंग आपको इतनी सस्ती मिल रही हो। और इसके साथ अगर आपके पास CHSL सुपर कोचिंग आपने परचेज करी है तो मौका है आपके पास एक कार जीतने का। यस, क्योंकि जो जो सुपर कोचिंग परचेज करेगा using a proper link, a proper code, code आपको यूज करना है अनन्या, कोड यूज करके आपने जैसे ही सुपर कोचिंग ली है आपका नाम लकी ड्रॉ में आ जाएगा, जिसमें एक लकी विनर को कार मिलने वाली है टाटा टियागो। ठीक, ऑफर सिर्फ 31 दिसंबर तक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके परचेज कर लीजिए। कैसे परचेज करना है मैं आपको दिखा देती हूँ। मेरा जो वीडियो देख रहे हो इसी के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, ठीक है, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है जिसमें एसएससी सुपर कोचिंग का लिंक मिल जाएगा आपको। ठीक, इसी के नीचे एसएससी सुपर कोचिंग का लिंक मिल जाएगा, देखिएगा जरा। ठीक है, SSC CHSL super coaching, SSC CHSL super coaching link पे क्लिक करना। ठीक है, यहाँ पे 299 या 284 आपको रेट दिखाएगा। ठीक, अप्लाई कूपन पे क्लिक करके अनन्या डाल देना for maximum code A N A N Y A, इस कोड से डिस्काउंट मिलेगा, साथ में लकी ड्रॉ में नाम आ जाएगा आपका, मतलब लकी ड्रॉ में आप पार्टिसिपेट कर पाओगे। सो 269 का हो गया, परचेज कर लीजिए, फोन नो, फोन नंबर डाल दीजिए, नाम डाल दीजिए। ठीक है, एंड पेमेंट मेथड आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए अब आपसे मुलाकात होगी गाइस रात में 10 बजे। ठीक है, until then keep learning, keep shining and thank you so much. Bye bye, thank you.